taj mahal को अट्ठाईस तरह के बेशकीमती पत्थरों से सजाया गया था जो कई देशों से लाए गए थे, पर अफसोस कि इन बेशकीमती पत्थरों को अंग्रेजों द्वारा निकाल लिया गया। जब ताजमहल बनाया गया था तो इस पर लगभग तीन करोड़ रुपए खर्च हुए थे। उस समय के तीन करोड़ आज के तिरसठ अरब सतहत्तर करोड़ के बराबर हैं। ताजमहल को जाने वाले मुख्य रास्तों के बीच जो फव्वारे लगे हैं वह किसी पाइप से नहीं जुड़े हुए हैं, बल्कि हर फव्वारे के नीचे तांबे का एक टैंक है। यह सभी टैंक एक ही समय पर भरते हैं और दबाव बनने पर एक साथ ही पानी छोड़ते हैं। और क्या आप लोगों को पता है कि shah jahan ताजमहल जैसी ही एक काली इमारत भी बनाना चाहते थे जिससे वे ताजमहल की खूबसूरती को देख सकें, पर shah jahan को जब उसके बेटे औरंगजेब ने कैद कर लिया तो उसका ये सपना बस सपना ही रह गया।